Hello friends, welcome back. मैं अभय, कंसल्टेंट ऑप्टोमेट्रिस्ट। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मोतियाबिंद के ऑपरेशन में यूज होने वाली टेक्निक फेको या माइक्रो pheco technique के बारे में। यह टेक्निक मोतियाबिंद के ऑपरेशन में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली टेक्निक है और ये सबसे ज़्यादा यूज क्यों होती है, आज हम इस वीडियो में सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि मोतियाबिंद के ऑपरेशन में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली टेक्निक pheco technique है और जितनी भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है इन सब टेक्नोलॉजी की एक खासियत होती है। तो pheco technique की क्या खासियत है, अब हम इस वीडियो में समझते हैं। तो सबसे पहले नो स्टिच, कोई टाँका नहीं लगता। जो आपके पहले ऑपरेशन होते थे उसमें चीरा लगता था, चीरे के बाद में नौ टाँके यूज किए जाते थे, लेकिन जो फेको विधि द्वारा ऑपरेशन होता है इसमें आपका कोई भी चीरा या कोई भी टाँका नहीं लगता है। नेक्स्ट नंबर पर नो पेन, कोई भी दर्द नहीं होता। नो इंजेक्शन, कोई इंजेक्शन नहीं यूज किया जाता। और नो हॉस्पिटलाइजेशन, आपको हॉस्पिटलाइजेशन नहीं किया जाता, आपको भर्ती नहीं किया जाता हॉस्पिटल में। जो पहले ऑपरेशन होते थे उसमें आपको हॉस्पिटलाइजेशन किया जाता था। साथ ही नो बैंडेज, कोई भी बैंडेज नहीं लगाई जाती। और सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि सर्जरी अंडर आई ड्रॉप्स, आपकी सर्जरी एक ड्रॉप की कुछ बूंदें डाल करके आंख में कर दिया जाता है। सो इट इज़ पेनलेस, आपको कोई दर्द नहीं होगा। और साथ ही इस प्रोसीजर को करने में 10 मिनट का समय लगता है। Walk in and walk out, आप सुबह चलते हुए आइए और कुछ ही घंटे में ऑपरेशन करा करके चलते हुए घर जा सकते हैं। तो ये सब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का कमाल है और इन टेक्नोलॉजी की वजह से अब patient को घबराने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जो पहले ऑपरेशन हुआ करते थे वो ब्रूटल टाइप के ऑपरेशन हुआ करते थे, जिसे हम चीरा विधि द्वारा ऑपरेशन बोलते हैं। उसमें चीरा लगाएंगे, इसके बाद टाँका लगाते थे, तो वो सब बहुत ही ज़्यादा पेन करने वाले ऑपरेशन होते थे, तो patient घबरा जाता था। लेकिन अब जो टेक्नोलॉजी आई है pheco technology, ये काफ़ी सालों से चली आ रही है, तो इस टेक्नोलॉजी की वजह से patient को घबराने की ज़रूरत नहीं है और आप अपने cataract का ऑपरेशन फेको विधि द्वारा इजीली करा सकते हैं। तो अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे आगे आने वाले वीडियो आई की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो आप लोगों को मिलते रहें।